हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं ANGARA LAL आप सबके बीच में एक बार फिर। आ, दोस्तों हम हैं गाजीपुर के हथौड़ा ग्राम सभा में और आप लोग जानते हैं कल जो है इंडिया पाकिस्तान का मैच है और Surya kumar Yadav जो कि इंडिया के बहुत ही अच्छे आ, बल्लेबाज हैं, तो उनका कल मैच है और पूरा मैच उन्हीं पे आधारित है। और Surya kumar Yadav जो है आ, मैच को अपने पक्ष में लाते हैं कि क्या करते हैं, अब सभी लोग की जो है आ, उनके पर उम्मीद टिकी हुई है और सब लोग आस लगा के बैठे हुए हैं, सब लोग दुआ कर रहे हैं कि ये मैच हमारे पक्ष में आए। और हम उनके पैतृक निवास ग्राम हथौड़ा में हैं, आ, उनका घर ये पीछे देख रहे हैं आप लोग। और उनके दादाजी जो बचपन में इन्हीं के गोद में खेला करते थे और आज जो है देश, देश के लिए अपने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है विदेशों में जाके खेल रहे हैं। तो हम दादाजी से उनके राय लेंगे, अ, उनके प्रति क्या है इनकी अ, मनोकामना अ, कल वाले मैच के लेकर। दादाजी, अ, कल जो है इंडिया पाकिस्तान का मैच है, तो Surya kumar Yadav को क्या शुभकामना दे रहे हैं मैच के प्रति?
मैच के प्रति मैं शुभकामना दे रहा हूं कि भारत विजयी होगा, वो लोग T20 कप को जीतेंगे और विश्व पटल पर भारत का नाम रोशन करेंगे। और वो नेशन के लिए ही सब कुछ कर रहे हैं। जितने खिलाड़ी हैं इंक्लूडिंग सूर्य कुमार, सभी लोग जो है पूरे तोम झाम से कल जो है अपना अस्त्र उठाने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि ये अवश्य भी है पाएंगे और भारत का नाम रोशन करेंगे।
जी, आ, सभी लोग को भी काम करते हैं तो सबसे पहले माता पिता का आशीर्वाद और दादा दादी का आशीर्वाद लेते हैं। तो कल का मैच है और आपका आ, बेटा जो Surya kumar Yadav आ, मैच में कल उतरेंगे फील्ड में, तो सबसे पहले आपको याद जरूर करेंगे। तो उस समय जो है सभी प्लेयर जो है अपने दादा दादी को और माता पिता को याद करते हैं, तो आपको भी याद करेंगे, तो आप उनको आशीर्वाद के रूप में क्या कहेंगे?
मैं आशीर्वाद के रूप में बंडल ऑफ थैंक्स, इससे बड़ा और कोई शब्द नहीं है। बंडल ऑफ थैंक्स मैं उनको दूंगा।
तो देख लीजिए आप सभी लोग जो है एक साथ मिल के जो है आ, उनके आ, भारत के पक्ष में मैच जीतने के लिए शुभकामना करेंगे और उनके दादाजी भी जो है आ, उनके लिए शुभकामना दिए है और कल का मैच जो है ज़रूर भारत के पक्ष में आएगा। आ, उनके चाचा जी हैं और भाई जी हैं, उन लोग से भी हम जानेंगे और गांव के भी कुछ लोग हैं जो कि बहुत ही रुचि के साथ जो है उनके दरवाजे पर बैठते हैं और खेल के प्रति जो है उत्सुक रहते हैं खेल देखने के लिए और यहाँ पे डेली सुबह शाम जो है रिहर्सल करते हैं। तो सबसे पहले अपना नाम परिचय बता दीजिए।
मैं राज कपूर यादव, सूर्या का चाचा।
जी, आ, आ, कल का मैच है, क्या कहेंगे सर आप?
कल का मैच भारत पाकिस्तान का वैसे भी पूरा देश इंतजार कर रहा है मैच के लिए।
जी।
हम लोग भी काफ़ी उत्साहित हैं कि कल का भारत और पाकिस्तान का मैच है, इसलिए खुश हैं क्योंकि का मैं चाचा उसका हूँ।
हम्म।
मैं सोच रहा हूँ कि सूर्या कल बढ़िया परफॉर्मेंस करे, बढ़िया खेले।
आ, कल का मैच में जो है पूरे देश के लिए खेल रहे हैं और तो सभी लोग का एक बेटा जो है विदेश में खेलेगा अपने देश के लिए, तो आप उनके चाचा जी हैं, तो यहाँ पे क्या व्यवस्था रहेगी उनके लिए खास?
कल खास क्या व्यवस्था रहेगी, ऐसे ही टीवी हम लोग काफ़ी भीड़ हो जाती है, कल तो और भीड़ होगी क्योंकि कल भारत पाकिस्तान का मैच है।
जी।
ज़्यादातर अब सूर्या को देखने के लिए आते हैं घर पे कि बढ़िया खेले।
अच्छा अच्छा। जी, तो सही बात है। एक तो स्टेडियम में लोग जाते हैं मैच को देखने के लिए, अपने इंडिया का मैच होता है वहाँ पे देखते हैं कि नहीं, तो वहाँ आनंद लेते हैं, लेकिन यहाँ उनके पैतृक निवास हथौड़ा ये भी जो है किसी स्टेडियम से कम नहीं है। यहाँ पे भी जो है कल मैच स्टार्ट होगा शाम को साढ़े सात बजे, तो यहाँ पे भी जो है अधिक से संख्या में लोग जो है यहाँ आएंगे और मैच का जो है आनंद लेंगे और शुभकामना करेंगे। और मैच का जीतने के बाद जो है, जीतने के बाद क्या होगा सर?
जीतने के बाद वही मिठाई उठाई बंटती है और क्या होगा, पार्टी वार्टी हो तो वैसे ही होती है, और जीतने के बाद तो भाई दोगुना हो जाएगी ना फिर पार्टी तो।
पार्टी वार्टी सर। जी जी। आ, सर आप बताइए, आप यहीं के रहने वाले हैं?
जी, मैं यहीं का, मेरा नाम अतुल यादव है।
अच्छा।
जब वो खेलते हैं तो हम लोग सोचते हैं और कितना देर तक खेलेंगे, सोचते हैं कि और देर तक खेलें, बढ़िया खेलें, रन ज़्यादा बनाएं और अच्छा खेलें।
जी। जी। हम्म हम्म जी। आ, उनके आ, बहन, चचेरी बहन, ये भी उनके साथ में आप लोग देखे होंगे, कई बार उनके साथ में रही हैं और इनसे भी हम जानेंगे कि अपने भाई के लिए क्या शुभकामना दे रही हैं कल के मैच के लिए, क्या शुभकामना है?
मेरे भैया अच्छा खेले, सेंचुरी सेंचुरी मारे और जीते।
जी, तो बहुत ही अच्छा, आ, सभी लोग की शुभकामना है कि कल इंडिया पाकिस्तान का मैच है, उसमें जो है आ, Surya kumar yadav जो है आ, सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस करें। आ, इनसे भी हम जानेंगे। सर आप शायद खेल बहुत अधिक देखते होंगे और खेलते भी होंगे।
हाँ, हम लोग जब भी मैच आता है तब यहाँ देखते हैं।
जी।
सब लोग बहुत उत्साह से कितना देर तक खेले, बहुत अच्छा खेले।
हम्म हम्म
सभी लोग आते हैं, बहुत भीड़ होती है यहाँ पे।
जी। तो
और हम लोग यहाँ पे भी खेलते हैं, घर पे भी मैच वहाँ से।
हम्म आ, कल आ, कल क्या खास खास रहेगा आपके?
कल खास ये है कि भारत पाकिस्तान का मैच है, बहुत उत्साह से लोग देखेंगे और उसमें Surya kumar Yadav भी खेल रहे हैं तो और हम लोगों के लिए उत्साह बढ़ गया है।
हम्म तो उनके परफॉर्मेंस में क्या उम्मीद है आपको?
उम्मीद यही है कि अच्छा परफॉर्मेंस होगा।
जी। आ, आज के पेपर में दिया था कि पाकिस्तान के पूर्व कप्तान वसीम जाफर आ, उनके लिए जो है एक कमेंट किए हैं और आप लोग कमेंट को जाके पूरा पेपर में पढ़ सकते हैं। आ, बहुत ही <laughs> मतलब जी सर।
कल के मैच के गेम चेंजर है वसीम जाफर ने बोला है कि Surya kumar Yadav कल के मैच में गेम चेंजर होंगे क्योंकि वो मैच वही जीता सकता है अगर रह गया तो।
जी।
तो दोस्तों ये गाजीपुर की धरती है और गाजीपुर की धरती से एक से एक वीर जवान जो है अपने पूरे देश में ही नहीं पूरे दुनिया में जो है राज कर रहे हैं और सबके दिलों में बस रहे हैं। सभी लोग की पहचान जो है उनके माता पिता से होती है, लेकिन इस गांव में जब हमने आया तो सबसे पहला यहाँ पर वो चीज़ मिला कि माता पिता की पहचान जो है उनके बेटे से हुई है। तो यानी बहुत ही गर्व होता है ऐसे माता पिता को, ऐसे दादा दादी को कि उनका बेटा जो है उस ऊंचाई पर जाता है जहां उनके पहचान का वो बेटा नहीं होता है, बल्कि बेटे की पहचान के लोग उनके परिवार के हो जाते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। कल मैच है, कल का अपडेट दूंगा, हमारे साथ वीडियो में बने रहें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।